देखी रुजहान तो ये स्पस्ट है कि जिन लोगों ने खर्च का महा उत्सब मनाया था तीन दिनों तक आज वो सन्नाटे में पड़े हुए हैं तुल बीजेपी के अपनी सीट 232 पे जा रही है बहुमत से अभी भी दूर हैं और अगर मैं चंद्रबाबु नाइडू की पा 2400 कॉंस्टेंसी में अभी हमने बात की है दो से सवा दो लग वोट की ही गिनती हुई है जबकि पूरे देश में लग भग आदे से जादा राउंड थतम हो चुके हैं यहां तीन राउंड चार राउंड पांच राउंड मैक्सिमम हैं तो मैं अग्रह करूंगा चुनाओ आ लेकिन मुझे जहां तक उनकी राजनीत को मैं समझता हूं और जो तेजस्वी जी बार बार कह रहे थे कि चार जून के बाद कुछ बड़ा हो सकता है तो संभवत है नितीज जी या चंद्रा बाबू वो दोनों चाहेंगे कि देश को इस आत्म केंद्रित आत्म मोग्द एक वेंडेटा वाली पॉलिटिक्स से दूर ले जाया जाए ऐसा मेरा विश्वास है आप लोग उम्मीद करते हैं कि नितीज जी और आप लोग कोईशिस करेंगे कि नितीज जी को आप बताएं कि इधर आना है आप इसके सुतरजार रहे हैं देखे मैं मैंने जो कहना था मैंन पसंद नहीं आई ताना शाही कभी किसी की पसंद नहीं आई मैं समझता हूं उसी अनुसाद निर्डेलेंगे एक सवाल और आप से कई लोग कर रहे थे डबल डिजिट में नहीं जा पाएंगे और कई तरह की बात की बीजेपी चार सो पार जाएगी ही जाएगी नितीज ज प्रस्न ये है कि चार सो पार आज 230 पे स्ट्रॉगल कर रहा है 230 पे ये अपने आप में संदेशे की लोकतंत्र में आपकी आत्मुगता अपका अहंकार इतना ना चला जाएना कि आप वोटर को तुछ समझने लगे मैं समझता हूं ये परिनाम उसी दिशा में इंगित कर रह लग लग खास करके पुर्वान चलके पूरे इलाके से वहां लगभग सफाया हो रहा है खुद मैं देख रहा था कि कैमिनेट मिनिस्टर साथ सतर हजार से पीछे चल रही है तो ये एक संदेश है जो मैं बार बार दो रहा हूंगा कि लोक तंत्र में किसी भी व्यक्ती का अ देखेंगे कि सीट डबल डिजिट से उपर जाएगी तो वो मैं समझता हूं कि आप स्पस्ट तोर पे देख पाईगा